ॐ श्री परमात्मने नमः। आइए और गीता ज्ञानामृत में, गीता ज्ञान गंगा में हम अपने मानस राजहंसों को स्नान कराते हैं, क्योंकि यह स्नान वह जीवात्मा के लिए शुद्ध बुद्ध ज्ञान देने वाला है। परम चैतन्यता का जो एक आत्म साक्षात्कार जो अनुभूति है, उस अनुभूति को कराता है। और इसलिए सांख्य ज्ञान हम अर्जुन के माध्यम से प्राप्त करते हैं। अर्जुन वो नल है और भगवान वो स्रोत है गीतामृत ज्ञान का, और उसका हम पान करते हैं। मानस राजहंस स्नान करके तृप्त होता है। परमात्मा के श्री चरणों में प्रार्थना करते हैं, प्रभु फिर हमें इस सांख्य तत्व के सिद्धांत को दिखाते हुए आत्मा के लक्षण में भगवान भी कह रहे हैं, अर्जुन तुम यह सोचने योग्य नहीं हो क्या होगा, ये मेरे पितामह है तो ये मेरे आचार्य है, ये सब सोचना छोड़ दो, क्योंकि आत्मा जो है अव्यक्तोयमचिन्त्योऽयम् अविकार्यो यमुच्यते अव्यक्तोऽयम् अचिन्त्योऽयम् अविकार्यो यमुच्यते। तस्मादेव विदित्वैनं, तस्मादेव विदित्वैनं नानुशोचितुमर्हसि, नानुशोचितुमर्हसि। अर्जुन, जब ये शस्त्र से, अग्नि से, पानी से और वायु से न छेदा जा रहा है, न जला जा रहा है, न गीला हो रहा है, न शोषित हो रहा है, अर्थात छेदनादि योग्यानि वस्तूनि यैः प्रमाणैः व्यज्यन्ते तैः अयम आत्मा न व्यज्यते। यदि अव्यक्तः, ये अव्यक्त है, ये अच्छेद्य है। अतः अच्छेद्यादि विजातीयः अचिंत्यः और सर्ववस्तु विजातीयत्वेन तत्तत् स्वभावयुक्ततया चिंतयितुम अपि न अर्हः।
अतः अविकार्यः विकारानर्हः। तस्मात् उक्त लक्षणत्वात् आत्मानं विदित्वा तस्य आत्मनः कृते अनुशोचितुं त्वं न अर्हसि। सीधी और सरल भाषा में बात करें तो जब यह अव्यक्त है, जब ये अचिंत्य है, ये निर्विकार कहला गया है तो फिर इसके बारे में ऐसा जानने के बाद शोक करने योग्य तो रहता ही नहीं है अर्जुन। फिर भी मैं तुझे एक दूसरा विकल्प दिखाता हूँ और यह दूसरा विकल्प है, अथ चैनाम नित्य जातं नित्यं वा मन्यसे मृतम्। तथापि त्वं महाबाहो नैवं शोचितुमर्हसि नैवं शोचितुमर्हसि। हे महाबाहो महाबाहो कहते हुए ज्योतिष शास्त्र के अनुसार महापुरुष के लक्षण में, पंच महापुरुषों के जो लक्षण हैं, उसमें एक आजानुबाहु, महाबाहु, एक शुभ लक्षण और पराक्रमता का प्रदर्शक है, महापुरुषता का प्रदर्शक है। और दूसरे अर्थ में महान बाहु, अर्थात बलवीर्य पराक्रम से तुम महान हो, बलवीर्य पराक्रम से तुम अजेय हो। और हे महाबाहो, यदि तू इस आत्मा को सदा जन्मने और सदा मरने वाला शरीर ही माने तो भी तुझे इस प्रकार शोक करना उचित नहीं है। क्योंकि क्योंकि नित्य जातम अथवा नित्यम मृतम मन्यसे तदापि त्वं शोचितुम न अर्हसि। यदि नित्यजातम नित्यमृतम देहम एव एनम आत्मानं मनुष्य न देहातिरिक्तम उक्तलक्षणम तथापि एवं अतिमात्रं शोचितुम न अर्हसि। परिणाम स्वभावस्य देहस्य उत्पत्ति विनाशयोः अवर्जनीयत्वात् छुटकारा ही नहीं है। इसलिए पहला प्रकार, यदि तुम सोचते हो तो भी तुमको इतना अनुशोचन करना, इतना शोक करना तुम्हारे लिए उचित नहीं है। यह महाबाहो कहते हुए बड़े सुंदर ढंग से समझाया। दूसरा रास्ता दिखाया कि जातस्य ही ध्रुवो मृत्युर, अरे ध्रुवं जन्म मृतस्य च तस्माद् अपरिहार्येऽर्थे न त्वं शोचितुमर्हसि। अर्जुन, उत्पन्नस्य विनाशो ध्रुवः अवर्जनीयः उपलभ्यते और विनष्टस्य अपि जन्म अवर्जनीयः, जन्म अवर्जनीयम। कथमिदम् उपलभ्यते? महदाश्चर्यम्। उभे भी अवर्जनीये वर्तेते। सरल और बिल्कुल समझने की छोटी एक लाइन में समझ लें तो हे अर्जुन, जन्मे हुए की मृत्यु निश्चित है और मरे हुए का जन्म निश्चित है। अतएव इस अनिवार्य परिणाम के लिए, ये अवश्यम भावी परिणाम के लिए तुझे शोक करना नहीं चाहिए। तुम शोक के योग्य नहीं हो। तुझे इतना गहरा शोक शोक नहीं करना चाहिए।